नमस्कार शिक्षार्थियों, मैं Dr. Preeti Bora, गृह विज्ञान विभाग, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में कार्यरत हूँ और मैं अपने गृह विज्ञान के शिक्षार्थियों का स्वागत करती हूँ इस व्याख्यान श्रृंखला में, जो शोध पद्धतियाँ और सांख्यिकी पर आधारित है। इस व्याख्यान श्रृंखला के क्रम में हम पहले व्याख्यान के बारे में आज बात करेंगे, जो है शोध विधियाँ, अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य और महत्व। इसके प्रथम भाग भाग को हम आज के व्याख्यान में शामिल करेंगे। आ, सबसे पहले इस व्याख्यान श्रृंखला में जो सबसे बेसिक बात जो हमें जाननी है वह है शोध के बारे में जानना है कि क्या शोध का अर्थ होता है या क्या उसकी परिभाषा है। शोध मतलब रिसर्च, जिसको हम इंग्लिश में रिसर्च के नाम से जाना जाता है, जो मूल रूप से लैटिन वर्ड है जो री और सर्च को कंबाइन करके बना है। री अर्थात दोबारा, सर्च मतलब खोजना, अर्थात कोई भी चीज़ जो ऑलरेडी है उसको हम नए सिरे से दोबारा उसके बारे में हम खोज करते हैं या उसके बारे में नई जानकारियाँ हासिल करते हैं। बहुत सारे मेथड्स हैं इसके जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे और उसके बारे में अधिक अध्ययन करते हैं जिसको हम रिसर्च कहते हैं। वैज्ञानिक पद्धति द्वारा ज्ञान प्राप्त करना, इसका निरंतर प्रयास करना ही शोध है। बहुत सारे जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने अपनी अपनी तरफ से इसकी परिभाषा लिखी हुई है, इसका अर्थ बताया है। जैसे रेडमैन और मोरी ने शोध का अर्थ स्पष्ट करते हुए लिखा है कि नवीन ज्ञान की प्राप्ति के लिए व्यवस्थित प्रयत्न को हम शोध कहते हैं। अर्थात किसी भी चीज़ के बारे में अगर हमें कोई नई जानकारी लेनी है, उसके लिए जो हम एक सेट पैटर्न से हम स्टडीज़ करते हैं, कई सारे उसके फेजेस होते हैं, कई सारी उसकी स्टेजेस होती हैं जिसके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे, उसको हम रिसर्च कहते हैं। Advance learner dictionary of current English के अनुसार किसी भी ज्ञान की शाखा में नवीन तथ्यों की खोज के लिए सावधानीपूर्वक किए गए अन्वेषण या जांच पड़ताल को शोध की संज्ञा दी जाती है। स्पार और स्पेंसन ने शोध को परिभाषित करते हुए अपनी पुस्तक में लिखा है कि कोई भी विद्वतापूर्ण शोध ही सत्य के लिए, तथ्यों के लिए और निश्चितताओं के लिए किया गया अन्वेषण है। और लुंडबर्ग ने शोध को परिभाषित करते हुए लिखा है कि शोध अवलोकित सामग्री का संभावित वर्गीकरण है, साधारणीकरण एवं सत्यापन करते हुए पर्याप्त कर्म विषयक और व्यवस्थित पद्धति है। अर्थात ये सब परिभाषाएँ इस बात पर प्रकाश डालती हैं कि किसी भी नई जानकारी को प्राप्त करने के लिए हम जो व्यवस्थित अध्ययन उसका करते हैं, कई सारी बातों को उसमें ध्यान में रखते हैं, कई तथ्यों की खोज करते हैं, कुछ नया जानने की कोशिश करते हैं, उसको हम रिसर्च कहते हैं।
इसके अंतर्गत केवल नए सत्यों या नए सिद्धांतों की खोज करना ही नहीं है, बल्कि कोई पुराना एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है जिसके बारे में हम, बारे में हम नए ढंग से उसको जानना चाह रहे हैं। कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो पुरानी समय में हो चुकी होती हैं, पर हमें उन्हें नए सिरे से उसके नए तथ्यों की खोज करनी होती है या उसको नए ढंग से प्रस्तुत करना होता है या पुराने ही सिद्धांतों को नए तरीके से प्रदान करना होता है या उनका अधिक स्पष्टीकरण चाहिए होता है या उनके मध्य में हम अंतर संबंधों का अध्ययन करना चाहते हैं। कोई दो एस्टैब्लिश्ड फैक्ट हैं, कोई दो तथ्य हैं, अब हम जानना चाहते हैं कि कोई उन दो तथ्यों के बीच में कोई संबंध तो नहीं है, तो इन सब बारे में हम खोज करते हैं तो उसको भी हम शोध के अंदर स्टडी करते हैं। इसको प्रेरित करने वाले चार मुख्य तत्व हैं। सबसे पहला है अज्ञात को जानने की जिज्ञासा। रिसर्च का सबसे बड़ा मोटिवेटिंग फैक्टर है जो आपके अंदर अगर किसी चीज़ को जानने की जिज्ञासा है तो आप शोध के लिए आगे बढ़ते हैं। जो कोई समस्या है उसके कारणों को और प्रभावों को अगर आपको जानने की इच्छा है इस तो वो भी एक शोध को प्रेरित करने के लिए मुख्य तत्व है। और असली कारणों की खोज करना चाहते हैं किसी तथ्य के लिए तो हम रिसर्च करते हैं, या फिर कोई नया खोजने के लिए और पुरानी वैज्ञानिक प्रक्रियाओं या विधियों की जांच करने के लिए हम शोध करते हैं। क्या उद्देश्य होते हैं शोध के? पुरानी और वर्तमान की घटनाओं की स्थिति को ज्ञात करना, चुनी हुई घटनाओं की प्रकृति, गठन तथा प्रक्रिया की विशेषताओं को ज्ञात करना। कोई अगर प्रक्रिया है, कोई प्रोसेस है, कोई घटना घट चुकी है, उसके नेचर के बारे में हम जानना चाहते हैं, वह कैसे घटी और उसका क्या पूरा प्रोसेस था, उसका क्या पूरा इम्पैक्ट था, उसके बारे में हम जानना चाहते हैं तो हम शोध करते हैं। और कोई पर्टिकुलर कोई घटना है उसका हम इतिहास जानना चाहते हैं और समय के साथ उसमें कैसे बदलाव आया, जैसे इसका उदाहरण आप ले सकते हैं। मान लो आप इस इस विषय पे शोध करना चाहते हैं कि लोगों की जीवन शैली में समय के साथ क्या परिवर्तन आया, या लोगों के खाने के पैटर्न में समय के साथ क्या परिवर्तन आया, पहनने के पैटर्न में क्या परिवर्तन आया। तो अगर इन सब बातों को जानने के लिए कोई व्यवस्थित अध्ययन आप करते हैं तो उसको शोध कहते हैं। और कुछ जैसे पहले भी हमने बताया कि घटनाओं के मध्य में अंतर संबंध जानने के लिए भी शोध किया जाता है। और एक सफल शोधकर्ता वह होता है जो आ, किसी नए सत्य को खोजना चाहे तो उसमें सक्षम हो, अच्छे से उसको प्लान तरीके से कर सके, पुराने सत्य जो ऑलरेडी कुछ घटा हुआ है उसको नए ढंग से प्रस्तुत कर सके और उनका आपसी संबंध ज्ञात कर सके और उनका उचित स्पष्टीकरण दे सके। विशेषताओं की बात करें शोध के तो यह एक तर्कपूर्ण और वस्तुनिष्ठ प्रक्रिया है। मतलब कोई भी शोध में कोई भी बात अगर आप कहते हैं तो आप उसके साथ तथ्यों को पेश करते हैं। बिना तथ्य के आप शोध शोध के जो रिजल्ट्स होते हैं उनको नहीं दिखा सकते। किसी भी चीज़ को खोजने में या किसी भी किसी भी कंक्लूजन तक पहुँचने में आपको तथ्य चाहिए होते हैं, उसकी जो प्रोसेस होती है वह शोध है। और इससे प्राप्त जो निष्कर्ष होते हैं, जो इससे प्राप्त कंक्लूजन्स होते हैं, वो तार्किक होते हैं। जैसे मैंने अभी बताया कि किसी ना किसी फैक्ट पे बेस्ड होंगे और कोई ना कोई आंकड़ों से संबंधित होंगे जो आपने इकट्ठा किए होंगे या किसी द्वारा, किसी ऑथेंटिक सोर्स के द्वारा इकट्ठे किए होंगे जो आपने यूज़ किए होंगे। वो भी आगे आप पढ़ेंगे सोर्स ऑफ जो डेटा होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, इस तरीके से, तो उस पर आधारित होता है। और यह व्यक्तिगत पक्षपात से पक्षपात से मुक्त होते हैं, मतलब आप इसमें किसी को फेवर नहीं करते, जो जैसा तथ्य है वैसा आप उसे पेश करते हो। शोध द्वारा किसी नए तथ्य, सिद्धांत या विधि वस्तु की खोज करी जाती है या प्राचीन किसी तथ्य सिद्धांत को परिवर्तित किया जाता है या उसे नए ढंग से पेश किया जाता है। यह एक बौद्धिक प्रक्रिया है और जिसके द्वारा हम समस्याओं का समाधान भी करते हैं, सैद्धांतिक या व्यवहारिक हो सकती हैं। और इन समस्याओं के समाधान हेतु हम स्पेसिफिक टूल्स का या उपकरण का, जिसको हम शोध की भाषा में कहते हैं, उनका या प्रक्रियाओं का प्रोसेस होती हैं उनका उपयोग करते हैं। और इस जो पूरा मेथड होता है शोध का, रिसर्च का, उसमें आंकड़े इकट्ठा करे जाते हैं जिनको हम डेटा कहते हैं। उन डेटाओं के बे, उन आंकड़ों के बेसिस पे ही हम किसी निष्कर्ष पे पहुँचते हैं जो फैक्ट बेस्ड होते हैं या किसी पर्टिकुलर तथ्य से संबंधित होते हैं। और इन आंकड़ों के संग्रहण के उपरांत ही इनका विश्लेषण किया जाता है और इसके लिए कई परिकल्पनाओं का निर्माण एवं परीक्षण किया जाता है जिनको हम हाइपोथेसिस कहते हैं। हाइपोथेसिस के बारे में आप आगे और जानेंगे। आ, इन आंकड़ों के विश्लेषण में सांख्यिकी विधियों का प्रयोग किया जाता है। अभी इसके आने वाले स्लाइड्स में मैं बताऊंगी इसमें कि जो हम लोग आंकड़े इकट्ठा करते हैं उनमें हम स्टैटिस्टिकल मेथड्स को यूज़ करते हैं। अलग अलग आंकड़ों के लिए अलग अलग स्टैटिस्टिकल मेथड्स होते हैं जो उन आंकड़ों से रिजल्ट्स को निकालते हैं, जिसको हम अपनी फाइंडिंग्स या अपनी कंक्लूजन कह सकते हैं। और ये आंकड़ों की जो प्रकृति होती है, जो हम डेटा इकट्ठा करते हैं, वो हमारे द्वारा जो सेलेक्ट किया होता है, सैंपल जो हम उसके लिए सेलेक्ट करते हैं शोध के लिए, या जिस सब्जेक्ट को हम चुनते हैं या जिसके ऊपर हम वो रिसर्च कर रहे हैं, उस पर आधारित होती है। इससे जो हमें रिज़ल्ट मिलते हैं वो सत्यापित होते हैं, जैसे मैंने अभी बताया आपको कि फैक्ट फैक्ट बेस्ड होते हैं, क्योंकि इसका जो पूरा प्रोसेस होता है वो नियंत्रित होता है, जो आपके द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है और ऑब्जेक्टिव होता है। कई सारे इसमें हम साइंटिफिक टूल्स का भी उपयोग करते हैं और कई सारे जो उपकरण होते हैं उनका टूल्स एंड टेक्निक्स होते हैं उनका उपयोग करते हैं। और इससे जो प्राप्त ज्ञान होता है वो प्रिसाइज, वैलिड और रिलायबल होता है, जिसे हम परिशुद्ध, वैध और विश्वसनीय कहते हैं। प्रिसाइज से आप समझ रहे होंगे कि करेक्ट होता है। वैध मतलब वैलिड मतलब कि सही होता है, फैक्ट बेस्ड होता है और विश्वसनीय होता है। विश्वसनीय इस तरीके से होता है कि आपने कोई रिसर्च करी, आपने कोई स्टडी करी, उससे जो फाइंडिंग्स आपकी आएँ, आने वाले समय में उसको कोई अपनी स्टडी में यूज़ कर सके सही मानकर, या उसके बेसिस पे कोई आगे स्टडी कर सके, तो उसको विश्वसनीय होना भी ज़रूरी है। अर्थात उस जो स्टडी है वो पूरी सही है और उसके रिज़ल्ट्स आपकी स्टडी के हिसाब से बिल्कुल सही हैं, तो उसको हम रिलायबल स्टडी कहते हैं। और इसके लिए जो हम कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं रिसर्च में, उसका जो फाइंडिंग्स होती हैं उसके लिए भी हम अभिलेखन या प्रतिवेदन करते हैं। आपने देखा होगा लोग अपने रिसर्च पेपर्स को पब्लिश करवाते हैं, उसे जर्नल्स में छपवाते हैं। वो इसलिए क्योंकि जब आप वो स्टडी करते हैं तो आप उसे जर्नल में छप छपवा के उसका एक उसको एक तरीके से आप संभाल लेते हैं आगे कि कई, अगर कई जो और लोग हैं वो कोई स्टडी कर रहे हैं उनको उसमें हेल्प हो सके और वो उससे प्रेरणा ले सकें या उससे संबंधित कोई तथ्य वो इकट्ठा कर सकें। इसका महत्व ये होता है कि इससे हमारे ज्ञान का विस्तार होता है। आ, सबसे महत्वपूर्ण बात है। कई सारी समस्याएँ होती हैं उनके बारे में हम स्टडी करते हैं तो हमें उनका हल प्राप्त होता है और तार्किक और समीक्षा की दृष्टि मिलती है। हम उसे तर्क तर्क के बेस पे या फैक्ट्स के बेस पे डिफ़ाइन कर सकते हैं और हमारे ज्ञान में विकास होता है और कई सारी स्थितियों के बदलने की जो बदलती हुई स्थितियाँ हैं उनके तथ्यों की हम व्याख्या कर सकते हैं या पुनर्व्याख्या कर सकते हैं और कई सारे जो पूर्वाग्रह होते हैं उनका हम निदान कर सकते हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट है शोध प्रक्रिया के चरणों के बारे में जानना। जो विशेषकर जो परास्नातक शिक्षार्थी हैं हमारे, उनको अपने इस पूरे प्रोग्राम में एक डिसर्टेशन भी करना होगा आगे के लिए, तो उनके लिए यह जानना बहुत ज़रूरी है कि जब वो शोध करें तो किस किन किन चरणों को वो फॉलो कर करते हैं। तो सबसे पहला है सिलेक्शन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम, यानी कि अपनी जो शोध समस्या है या विषय है उसका चुनाव करें। चुनाव कोई एक सब्जेक्ट आप लेते हैं जिस पे आप शोध करते हैं तो वो सबसे जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है उसको सेलेक्ट करने का, वो अपनी पसंद, जैसे आप चाहें, आप जिस जिसमें चाहते हैं कि मैं इसमें चाहती हूँ कि मैं शोध करूँ, जैसे मैं हूँ, अगर मैं चाहूँ कि मुझे मधुमेह के रोगियों पे रिसर्च करनी है तो मैं उससे रिलेटेड कोई टॉपिक ले सकती हूँ। किसी पर्टिकुलर फूड का उस पर इफ़ेक्ट देख सकती हूँ या ओबेसिटी का उस पर इफ़ेक्ट देख सकती हूँ और एज के साथ उसका इफ़ेक्ट देख सकती हूँ। बहुत सारे टॉपिक्स हो सकते हैं तो सबसे पहले मैं उसका चयन करूँगी। फिर होती है साहित्य समीक्षा, यानी कि रिव्यू ऑफ़ लिटरेचर। इसमें क्या होता है कि जो आपने स्टडी करी है, उससे मिलती जुलती या उसके, उससे संबंधित कोई पूर्व में स्टडीज़ हो या उससे अवेले, उसके रिलेशन में कोई उपलब्ध लिटरेचर आपको मिल जाए कहीं तो वो सब आप इकट्ठा करते हो, उसको पढ़ते हो, जिससे कि आपको इसके बारे में और अधिक जानने की जान पाते हो आप इसके बारे में। और उसके बाद इसी के बेसिस पे आप अपनी सारी मेथडोलॉजी और टूल्स को डिसाइड करते हो कि मैं किस प्रकार जो मेरा रिसर्च का टॉपिक है, उसमें मैं किस प्रकार अपने जो मैं चाहती हूँ करना, उसको मैं कर पाऊँगी। फिर हम उद्देश्यों का स्पष्टीकरण करते हैं, जो इसका अगला स्टेज है। उसमें हम जैसे मान लीजिए मैं मधुमेह पे अपना शोध करना चाहती हूँ, पर मुझे उसमें अपने उद्देश्यों को बहुत स्पेसिफाई करना पड़ेगा, नहीं तो मधुमेह एक बहुत बड़ा टॉपिक है और अगर मैं ऐसे ही स्टडी करने लगूँ तो वो बहुत ज़्यादा स्कैटर्ड स्टडी होगी, जिसमें मैं समझ नहीं पाऊँगी कि मैं, मुझे कोई दिशा नहीं मिल पाएगी। तो मैं अपने ऑब्जेक्टिव्स को डिफ़ाइन कर लेती हूँ कि मुझे, मेरा ऑब्जेक्टिव है कि मैं चाहती हूँ एक पर्टिकुलर फूड का इस पर इफ़ेक्ट, ब्लड ग्लूकोज पे इफ़ेक्ट। तो मैंने अपनी स्टडी को एक पर्टिकुलर टॉपिक पे सीमित कर लिया। तो उससे क्या होगा, मेरा जो शोध है वो आसान हो जाएगा और वो मेरे शोध को दिशा प्रदान करेगा। फिर है हाइपोथेसिस और रिसर्च क्वेश्चन। इस चरण में हम क्या करते हैं कि अपनी जो हमारा शोध विषय है उसके लिए एक हाइपोथेसिस चुनते हैं, जो अनुभविक या एम्पेरिकल या मात्रात्मक अध्ययन हो तो उसका एक उपयुक्त उत्तर हो। जैसे इसमें भी मैं यही वाला उदाहरण को इस्तेमाल करूँगी कि उस फ़ूड फ़ूड का मैं मधुमेह पे, ब्लड ग्लूकोज पे इफ़ेक्ट देखना चाहती हूँ। तो मेरा हाइपोथेसिस हो सकता है कि मैं एक परिकल्पना मान के चल रही हूँ कि इस पे इसका इफ़ेक्ट होगा, उस पर्टिकुलर फूड का ब्लड शुगर कम करने में इफ़ेक्ट होगा। तो ये मेरा हाइपोथेसिस है, ये मैं मान के चल रही हूँ। ठीक है, तो ये परिकल्पना या शोध प्रश्न होता है। फिर है शोध विधि और डिज़ाइन। शोध विधियों के बारे में इसके अगले भाग में हम चर्चा करेंगे। इसमें हम अपने शोध के लिए एक डिज़ाइन तैयार करते हैं कि मैं अगर स्टडी करना चाहती हूँ तो क्या मैं फील्ड वर्क कर सकती हूँ, क्या मैं सर्वे करूँ तो मुझे अपना ऑब्जेक्टिव्स मिल जाएँगे, या मैं लैब में स्टडी करूँ, या मैं किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के ऊपर स्टडी करूँ, किस तरीके से मैं कौन सा मेथड चुनूँ कि मैं अपना शोध अच्छे तरीके से कर सकूँ। ये ये स्टेप डिसाइड करता है कि मैं कौन सी विधि का चयन करूँगी। फिर है बहुत इंपॉर्टेंट प्रतिदर्श का चुनाव, यानी कि सैंपल का।
इस चरण में शोधकर्ता अपने अध्ययन के लिए सैंपल का चुनाव करता है जो उस पर्टिकुलर जो हम पॉपुलेशन लेना चाहते हैं उसका रिप्रेजेंटेटिव होता है। जैसे मैं मधुमेह पे करना चाहती हूँ अगर अपना शोध, तो मैं उस प्रतिदर्श का चुनाव करूँगी जिस, जिसको मधुमेह हो, तभी मुझे उस पर्टिकुलर फ़ूड फ़ूड का उसके ब्लड शुगर पे इफ़ेक्ट का पता चलेगा। तो इसके लिए भी कई सारे सैम्पल्स भी कई तरीके के होते हैं। आगे आने वाले व्याख्यानों में हम सैम्पल्स के बारे में या प्रतिदर्श के बारे में या प्रतिचयन विधियों के बारे में भी बात करेंगे कि कैसे एक शोध जो स्टडी होती है उसमें हम कैसे सैम्पल्स का चुनाव करते हैं, अलग-अलग शोध विधियों में किस प्रकार अलग-अलग तरीके से सैम्पल्स का चुनाव किया जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है एक शोध विधि में उचित प्रतिचयन का, प्रतिदर्श का चुनाव करना, उचित प्रतिचयन विधि का चुनाव करना, क्योंकि अगर आपने सैम्पलिंग की में गलती करी तो इससे आपकी फाइंडिंग्स पे जो आपके रिजल्ट्स हैं उस पर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। फिर है आंकड़ों का संग्रहण। जब आपने ये सब डिसाइड कर लिया कि मैं किस तरह की स्टडी करूँगी, कौन सा मेरा मेथड होगा, कौन से मेरे सैंपल होंगे, तब आप आंकड़ों का संग्रहण करना स्टार्ट करते हो। फिर उन आंकड़ों का विश्लेषण और व्याख्या करते हो। इसमें हम कई तरह की सांख्यिकी विधियों का उपयोग करते हैं। जैसे मैंने शुरुआत में बताया कि स्टैटिस्टिकल मेथड्स होते हैं, अलग-अलग तरीके से हम आंकड़ों को स्टडी करते हैं। जैसे कहीं पर हम उनके बीच में डिफरेंस देखते हैं, कहीं पर हम उनके बीच में रिलेशन देखते हैं, कहीं हम उनका मीन देखते हैं। इनके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे। डिफरेंट टेस्ट होते हैं, उनको हम अप्लाई करते हैं उस आंकड़ों पर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन आंकड़ों स्टैटिस्टिकल इंटरप्रिटेशन के बिना आपका जो डेटा होता है वो वैलिड नहीं हो सकता। जब तक आप उसमें अच्छे से देखोगे नहीं, कि जब तक आप उसमें अच्छे से उसका विश्लेषण नहीं करोगे, तब तक आपको कोई रिज़ल्ट, पुख्ता रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। उसके बाद रिसर्च फाइंडिंग्स होती हैं। जो हमने पहले हाइपोथेसिस बनाई थी, परिकल्पना बताई, बनाई थी, उसको स्वीकृत अथवा अस्वीकृत करने जाने के आधार पर उपयुक्त निष्कर्ष निकाले जाते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने कहा था कि अमुक जो खाद्य पदार्थ है वो मधुमेह के रोगी में उसका जो ब्लड शुगर है उसको लेवल लो करता है। मैं अपनी फाइंडिंग से यह निकालती हूँ कि हाँ उसका इम्पैक्ट है, तो ये मैं स्वीकार करती हूँ और इसके आधार पर मैं अपने निष्कर्षों को निकालती हूँ। और फिर सबसे एंड में आता है आपका रिपोर्ट लेखन, जो अभी मैंने बताया था कि लोग अपने रिसर्च स्टडीज़ को छपवाते हैं, रिसर्च पेपर लिखते हैं, ये उस तरीके का है। फिर संपूर्ण शोध प्रक्रिया को आप एक स्पष्ट प्रतिवेदन के रूप में लिखें, जो जो हमारे शिक्षार्थियों को भी करना है जब उनका डिसर्टेशन होगा। तो फिर ये जो सारी प्रोसेस मैंने बोली है इनको आप एक बुक फॉर्म में लिखते हैं, जिससे कि आने वाले जो संबंधित शोध हैं उनके लिए सरलता से उपलब्ध हो सके और वो लोगों को ये लोग हेल्प कर सकें। तो इस दृष्टिकोण से शोध के परिणामों का प्रकाशन किया जाता है। तो शिक्षार्थियों, आपने इस व्याख्यान में शोध के अर्थ, परिभाषा, उसके उद्देश्य, उसके महत्व और उसके डिफरेंट स्टेजेस के बारे में जाना, जो उसके विभिन्न चरण हैं शोध करने के, उनके बारे में जाना। इस व्याख्यान के अगले भाग में हम कुछ महत्वपूर्ण विधियों के बारे में बात करेंगे शोध की, जिनका उपयोग शोध करने के लिए किया जा सकता है। धन्यवाद।